एक समय की बात है एक छोटे से गाव में एक बच्चा रहता था जिसका नाम राजू था राजू बहुत ही खुश नुमा और सहयो के बच्चा था एक दिन राजू को अपने गाव की गाड़ी से दुसरे गाव जाना था गाड़ी में राजू के साथ उसका दोस्त छोटू भी था दोनों बच्चे भहुत खुश थे क्योंकि यह पहली यात्रा थी जब ये रास्ते में चल रहे थे तो गाड़ी एक गाड़ी के पास से गुजर रही थी चारो और का दुरुश्य भहुत ही सुन्दर था लेकिन फिर गाड़ी में एक अटकाव हो गया गाड़ी का इंजन काम नहीं कर रहा था राजू और छोटू डर गए उन्हें लगा कि अब क्या होंगा तबी राजू ने अपने दोस्त से कहा छोटू हमें घबराने की जरूरत नहीं है हमें एक समाधान दुन्दा होंगा राजू ने अपने दोस्त के साथ मिलकर गाड़ी की जाच की और उन्होंने देखा कि गाड़ी की बैटरी खत्म हो गई है लेकिन उनके पास एक बड़ा और एक छोटा बैटरी था राजू ने छोटू से कहा देखो हम यहां पर दोनों बैटरिया को जोड़ कर गाड़ी को को पार कर दिया इसके बाद वे अपने गाव पहुचे और सब को अपने कहानी सुनाई सब ने उन्हें बदाई दी और उनकी बहादूरी की सहराना की इस कहानी से हमें यह स्यखने को मिलता है अगर हम एक साथ मिलकर काम करें तो हम किसी भी मुश्किल को पार कर सकते हैं साथ मिलकर समाधान धुंडे.